नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है 5PAISA कैपिटल डॉट कॉम। तो 5PAISA कैपिटल जो, अ, लिमिटेड है, इस कंपनी के ऊपर मैं, अ, बात करूँ तो इस कंपनी अभी भी बहुत छोटा है और एक स्टॉक ब्रोकिंग कंपनी है। इसका जो बिजनेस है वो बिजनेस टोटली ब्रोकिंग्स के ऊपर है। अभी किस तरीके से ब्रोकिंग इंडस्ट्रीज में इसका, अ, सिचुएशन है वो मैं बता दूं। कंपनी के ऊपर सबसे पहले मार्केट शेयर में देख लेता हूँ। तो मार्केट शेयर देखेंगे तो कंपनी के नंबर ऑफ अकाउंट्स जो, जो मार्केट शेयर है उनमें से 1.43% के आसपास है। मतलब उतना ज़्यादा नंबर ऑफ अकाउंट्स अभी तक कंपनी ने कैप्चर नहीं कर पाए। तो कंपनी का बिजनेस जो चल रहा है वो किस बेसिस में चल रहा है आप देखेंगे तो ऑल ओवर इंडिया में कंपनी का बिजनेस चल रहा है, जहाँ पे ब्रोकिंग्स के ऊपर 69%, जो देखा जाए तो एंजल वन के भी सेम टू सेम है, तो 69% के आसपास एंजल वन का भी ब्रोकिंग देखने को मिलेगा। और कंपनी के देखिए आदर्श के ऊपर 24% रेवेन्यूज आ रहा है और बाकी कंपनी का क्रॉस सेलिंग, क्रॉस सेलिंग के ऊपर 6.58%। अभी क्रॉस सेलिंग होता क्या है, देखिए कस्टमर को फोर्स किया जाता है कि आप, आप इस प्रोडक्ट को खरीदारी कर लीजिएगा, इसमें आपको फ़ायदा मिलेगा। तो इस तरीके से सेलिंग को कहा जाता है क्रॉस सेलिंग। तो क्रॉस सेलिंग के ऊपर भी कंपनी का अच्छा खासा ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला है। तो कंपनी सारी चीज़ों को करने के बाद कंपनी के एक्चुअली कंपनी के क्या प्रॉफिट हो रहा है वो देख लीजिए। कंपनी का वैल्यूएशन दिखाए तो पी रेशियो कितना है 29 और कंपनी की इंडस्ट्रीज पी रेशियो कितना है 19। और चार्ट के बारे में बात कर तो कंपनी के देखिए एक टाइम पी रेशियो चला गया था 130 और आज कितना है, इसका पी रेशियो एकदम सस्ते में है 22 के आसपास। और एवरेज पी रेशियो कितना निकल कर आ रहा है, 5 साल में एवरेज पी रेशियो पी रेशियो निकल कर आ रहा है 62 के आसपास। इसका मतलब पी रेशियो एकदम सस्ते में आपको देखने को मिला है। मेरे हिसाब से इस पी रेशियो को आपको जरूर याद रखना होगा। इस पी रेशियो के हिसाब से आपको आप जो काम करने वाले हैं तो उसको आपको, अ, एक डेटा मिल जाएगा कि हाँ अभी कंपनी किस सिचुएशन में है। अगर मैं कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट के बारे में बात करूँ तो फाइनली कंपनी इस बार सबसे ज़्यादा सेल्स को जनरेट किया। 84 करोड़ से डायरेक्टली 100 करोड़ तक कंपनी कंप्लीट किए और कंपनी एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल रखे और नेट प्रॉफिट 11 करोड़ से बढ़ के हो चुके 15 करोड़ के आसपास। मतलब अच्छा खासा एक नेट प्रॉफिट यहाँ पे ग्रोथ होता देखने को मिले। तो मेरे हिसाब से बेस्ट तरीके से कंपनी के यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिला है। बाकी आप देखेंगे एज ए इन्वेस्टर प्रमोटर से लेकर F I S D S public हर किसी के पास आपको अच्छा खासा होल्डिंग्स देखने को मिल जाएगा। एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा वो है कंपनीज के ऊपर जो म्यूचुअल फंड वाले ने जो काम किया वो किस तरीके से किया। फाइनली देखिए इतने दिनों तक म्यूचुअल फंड ने कोई भी होल्डिंग उठा के नहीं रखे थे।
और फर्स्ट टाइम कंपनी के ऊपर दिसंबर क्वार्टर में कंपनी के ऊपर कुछ क्वांटिटी यहाँ पे ऐड किया। मतलब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो म्यूचुअल फंड के जो होल्डिंग्स था वो एकदम जीरो था, तो फाइनली यहाँ पे होल्डिंग उठाना स्टार्ट किया है। और जो डीएस के पास, सॉरी एफएस के पास जो होल्डिंग था वो उसको कंटिन्यू कर रहा है करीबन 23% के आसपास। तो एक अच्छा खासा होल्डिंग को वो कंटिन्यू कर रहा है। तो एक बेस्ट पॉइंट आपको जरूर याद रखना होगा कि जब भी कोई बाइंग और सेलिंग म्यूचुअल फंड और इंस्टीट्यूशन कर रहा है तो उसमें कुछ ना कुछ तो पॉजिटिविटी होने वाला है। तो ऑब्वियसली 5PAISA का जो चार्ट पैटर्न्स बना वो आप देखेंगे तो कंपनी के ऊपर कुछ इस तरीके से कप विद हैंडल पैटर्न्स बना था और फाइनली यहाँ पे क्या हुआ, एक ब्रेकआउट हुआ, ऊपर गया, उसके बाद नीचे भी आए। नीचे क्यों आए? क्योंकि कंपनी के रिजल्ट आने के बाद ही कंपनी का थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो आपको क्या लग रहा होगा कि कंपनी यहाँ से बिग फॉल देखने को मिलेगा और आपको मौका नहीं मिलेगा। तो जो लोगों को मौका नहीं मिला, मेरे हिसाब से आप अगर स्टडी करेंगे तो फिर से यहाँ पे आ, मौका मिलने का चांसेस है। अगर मान मान के चलिए मेरा एंट्री लेवल यहाँ पे मैंने एंट्री नहीं ले पाए, मतलब उस टाइम मैं नहीं देख पाया, तो मैं क्या करूँगा, जब भी इस नीचे लेवल को टच करेंगे तो मैं यहाँ पे एंट्री जरूर लेने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ से कंपनी रीबैक करने का कोशिश जरूर करेंगे। तो देखिए, कोई मैं, मैं आपको रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, आप सारी चीज़ों को स्टडी करके काम करना, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ कि मैं आपको टिप्स दूँ। तो please as a education purpose में सारी चीज़ों को देखना, काम करना है तो प्लीज़ आपके आपके रिसर्च टीम के साथ बातचीत करके ही काम करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है आ, मतलब इंडियन पेस्टिसाइड लिमिटेड, जिसको हम लोग आईपीएल नाम से जानते हैं। तो इस कंपनी के ऊपर एक धमाका टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बना था। सबसे पहले वो मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए, एक cup shoulder cum head cum shoulder बना और यहाँ पे शोल्डर बनने के बाद फाइनली क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद देखिए धीरे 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 करके वो टारगेट को अचीव किए। और टारगेट कोई छोटा मोटा टारगेट नहीं था, 36% के आसपास टारगेट था। और मज़ेदार बात क्या है आप जानते हैं, जब इस लेवल को ब्रेकआउट किया था उससे पहले कुछ टाइम यहाँ पे वॉल्यूम क्रिएट किया, मतलब कुछ टाइम यहाँ पे बिताए, उसके बाद ब्रेकआउट किया। इसका मतलब है जब भी कुछ इस तरीके से लेवल्स को ब्रेकआउट करेगा, जब भी इस रेंज को ब्रेकआउट करेगा, तो सोचना एक मैसिव जर्नी यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। क्योंकि एक लेवल में जब कंपनी काम करते हैं, इसको बॉक्स फॉर्मेट कहा जाता है। इस बॉक्स फॉर्मेट के अंदर कोई रेंज बनाए उसके बाद ब्रेकआउट करे तो हायर पॉसिबिलिटी है एक धमाका परफॉर्मेंस वहाँ पे दिखेगा। इस फॉर्मेट से फॉर्मेट के ऊपर सबसे ज़्यादा जो व्यक्ति काम किया है उसका नाम है निकोलास, और वो भी अमेरिकन एक डांसर, मतलब उन्होंने अमेरिका में डांस करते थे और डांस करने के बाद उन्होंने जब stockmarket के बारे में जाना, उनके ऊपर स्टडी किए, उसके बाद उन्होंने काम किया, तो उन्होंने खुद उनके किताब में लिखा कि मैंने सबसे ज़्यादा पैसा कमाया इस स्ट्रेटजीज को फॉलो करके। मैं सारा लाइफ मतलब होल लाइफ।
मैं इसी स्ट्रेटेजीज को फॉलो करके काम किया। अभी देखिए कंपनी के ऊपर सही में क्या परफॉर्मेंस अच्छा हुआ था जिसके कारण कंपनी के ऊपर टारगेट मिला। देखिए क्वार्टर रिजल्ट के बारे में बात करूँ, देखिए शानदार तरीके से कंपनी का सेल्स एक ही रेंज के आसपास है। देखिए छोटा सा कंपनी है साढ़े चार हज़ार करोड़ का, तो उसके एक ही रेंज के ऊपर कंपनी सेल्स को मेंटेन कर रहा है, यही सबसे खासियत बात है। एक्सपेंस को मेंटेन करने के बाद नेट प्रॉफिट भी एक ही रेंज के हिसाब से अच्छा खासा देखने को मिले। तो मेरे हिसाब से एक बेस्ट तरीके से पॉइंट ऑफ व्यू से देखने को मिला है। बाकी आ, सेल्स प्रॉफिट तो चलते रहेंगे, तो कंपनी इसको मैनेज किया। उसके बाद बैलेंस शीट भी देखेंगे तो कंपनी के रिजर्व बढ़ता हुआ देखने को मिले। बोरिंग्स छोटा मोटा क्वांटिटी के साथ ऐड हुआ। बोरिंग्स कितना बड़ा चलो वो मैं आपको दिखाता हूँ, एकदम ना के बराबर है, कर्जा एकदम ना के बराबर है। तो कंपनी के जो कर्जा लिया कंपनी ने तो उतना ज़्यादा कर्जा नहीं है। और साथ ही साथ आप देखेंगे तो बोरिंग्स इस बार भी एकदम ना के बराबर है। और कंपनी खुद के बिजनेस के ऊपर अच्छा खासा निवेश भी कर रहा है, इस बार भी हाईएस्ट निवेश किया करीबन 43 करोड़ के आसपास। और इस सारे कारण की वजह से कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा ट्रेड मिला। और एक चीज़ मैं आपको फिर से यहाँ पे बताने वाला हूँ India India pesticide industries limited limited के बारे में। तो कंपनी ने इस कंपनी के ऊपर सबसे ज़्यादा कैपेक्स को बढ़ाते चले गए। 2022 में कैपेक्स था 81 करोड़ के आसपास, जो इस बार भी 75 करोड़ के आसपास, 78 करोड़ के आसपास कैपेक्स देखने को मिला। मान लेता हूँ कंपनी का सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ और नेट प्रॉफिट इस बार ईयर ऑफ ईयर बेसिस में कम हुआ, मगर क्वार्टर में कुछ कम कमियां देखने को नहीं मिलेगा। फिर भी कंपनी लगातार ग्रोथ करते चले गए और इंस्टीट्यूशन भी इस कंपनी के ऊपर, जैसे म्यूचुअल फंड वाले ने क्या किया, कुछ क्वांटिटी यहाँ पे ऐड नहीं किया, क्योंकि म्यूचुअल फंड वाले के पास कितना होल्डिंग्स है वो देखना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं इंस्टीट्यूशन के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे तो म्यूचुअल फंड वाले के पास एकदम 1.59% का होल्डिंग है, जितना होल्डिंग है उसी होल्डिंग को वो कंटिन्यू कर रहा है। एफएस के पास होल्डिंग था, उसके बाद बीच में बेच दिया, फिर से वो होल्डिंग को कंटिन्यू करने का कोशिश कर रहा है। तो मेरे हिसाब से एक बेस्ट तरीके से होल्डिंग्स यहाँ पे देखने को मिला है। बाकी आ, अगर मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि इंडियन पेस्टिसाइड लिमिटेड के ऊपर आपके क्या ओपिनियन है, जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है TATA ELXSI। देखिए TATA ELXSI टाटा ग्रुप की एक आ, मेरे हिसाब से एक बेस्ट कंपनी है, क्योंकि इस कंपनी का जो प्रेजेंस है आप देखेंगे तो अभी कंपनी टॉप थ्री रैंकिंग में आ चुके हैं। एक टाइम कंपनी का जो रैंकिंग था वो चार नंबर में चला गया था, क्योंकि के पी I T green मतलब के पी आई ग्रीन जो है, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, के पी आई, के पी I T जो टेक्नोलॉजीज है वो नंबर फोर थ्री में चला गया था। और देखिए ये सारे चीज़ चेंजिंग होता रहता है कंपनी के मार्केट कैप के वाइज, मतलब कंपनी के शेयर प्राइस में कोई चेंजिंग आए तो कंपनी का मार्केट कैप भी चेंज हो जाएगा, इस बात को आपको याद रखना होगा। बाकी आप देखेंगे तो के पी आई, के पी I T के बारे में तो मैं एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इस कंपनी के ऊपर अच्छा खासा ग्रोथेबल सिचुएशन हमेशा देखने को मिल जाता है। जैसे कंपनी के सेल्स में कोई भी कमियां देखने को नहीं मिला, कंपनी के एक्सपेंस भी कंपनी कंट्रोल में रखे, नेट प्रॉफिट भी कंपनी के ऊपर लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। और मज़ेदार बात यही है कि कंपनी के ऊपर जो कैपेक्स है वो धीरे धीरे करके बढ़ता हुआ देखने को मिले। देखिए कैपेक्स पहले कितना था, दो हज़ार 21 में सिर्फ 38 करोड़ के आसपास था, उसके बाद 71 करोड़, उसके बाद 63 करोड़, उसके बाद 63 करोड़, एक, एक अलग लेवल का कैपेक्स यहाँ पे देखने को मिला है। बाकी इस कंपनी के ऊपर जो कंपनी के रेवेन्यू का ग्रोथ है वो किस तरीके से हो रहा है आप देख सकते हैं। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के ऊपर कंपनी का 97% के आसपास बिजनेस चल रहा है और बाकी कंपनी के ऊपर आप देखेंगे तो सिस्टम जो इंटीग्रेटेड है उसके ऊपर कितना 2.5% के आसपास। और कंपनी के जो एक्चुअली, अ, जो डिज़ाइन प्रोडक्ट है, जो एम्बेडेड प्रोडक्ट डिज़ाइन के ऊपर कंपनी 86% का रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, मतलब प्रोडक्ट डिज़ाइन के ऊपर 86% रेवेन्यू जनरेट कर रहा है और इंडस्ट्रियल जो डिज़ाइन है उसके ऊपर 11% और बाकी, अ, जो एस, अ, मतलब एस एल एंड अदर्स के ऊपर कंपनी 2.7% के आसपास। तो ये था कंपनीज के ऊपर जो इन्फॉर्मेशन, जो इन्फॉर्मेशन को देखकर आपको काम करना पड़ेगा, वही चीज़ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और सबसे बड़ी बात है, इंस्टीट्यूशन इस कंपनी को कभी भी बेचकर भाग नहीं जा रहा है, कंटिन्यूसली इस कंपनी के ऊपर बाइंग करते चले जा रहे हैं और मतलब जो क्वांटिटी सेल ऑफ किया था फिर से वो रिकवरी कर दिए और इसीलिए कंपनी इसके ऊपर फिर से एक रीबैक भी देखने को मिला। तो यहाँ पे देखिए एक लंबा सा एक जर्नी होने के बाद यहाँ पे क्या बना, एक कप विद हैंड पैटर्न्स बना। तो कप विथ हैंड पैटर्न्स बनने के बाद फाइनली ऊपर गया, उसके बाद यहाँ पे बिग क्रैश हो चुके हैं। तो ऊपर जाने के बाद क्रैश क्यों हुआ, देखिए ये कंपनी के लिए एक स्ट्रांगली क्या था, एक स्ट्रांगली यहाँ पे रेजिस्टेंस था। इसी रेजिस्टेंस को वो फिर से रिटेस्ट किया, उसके बाद नीचे आया। क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे देखिए ऊपर से नीचे आ रहा था तो यहाँ पे होल्ड किया, होल्ड करने के बाद ऊपर जाने का कोशिश कर रहा था मगर इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया, मतलब यहाँ पे एक रेजिस्टेंस कम सप्लाई जोन बन चुके हैं। उसके बाद बिग फॉल देखने को मिले, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे जो कप विद हैंड पैटर्न्स बना, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट होने के बाद नीचे भी आए। तो मेरे हिसाब से अभी, अ, इंतजार करना ही सही होगा, क्योंकि मुझे लग रहा है कि यहाँ पे जो इसका, अ, लेवल से एक, इस लेवल को वो रिटेस्ट करने के बाद ही फिर से वो वापस जा सकते हैं। तो इस कंपनी के ऊपर आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है धेनुका एग-, एग्रीटेक लिमिटेड। तो धेनुका एग्रीटेक लिमिटेड एक छोटा सा कंपनी है, स्मॉल कैप टाइप, मगर कंपनी ने एक साल में धमाका परफॉर्मेंस कर दिया। 600 से कंपनी 1300 तक जर्नी दिखा दिया। एक साल में कंपनी आपका फंड दुगना कर दिया। तो दुगना करने के बाद बोर्ड ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट कर दिया, वो है DIVIDEND. तो कंपनी 14 तारीख को आपको DIVIDEND देने वाले हैं, वो भी 8 रुपीज़ करके। तो जो लोग DIVIDEND के शौकीन हैं इस कंपनी को वो स्टडी करना, उसके बाद कुछ डिसीजन लेना। तो ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था, कोई भी मेरे तरफ से बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। अगर काम करना है सारे चीज़ों को देखकर सोचकर समझकर काम करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।